नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। मणिपुर में जारी जाति हिंसा के बीच राज्य में इंटरनेट पर बैन अब 15 जून तक बढ़ा दी गई है। सेना ने शनिवार को चौथे दिन पहाड़ी और घाटी इलाकों में सर्च ऑपरेशन चलाया। ज्वाइंट कॉम्बिंग ऑपरेशन में सेना के जवानों और पुलिस बल को 22 ऑटोमेटिक हथियार मिले। इस बीच राज्य में 15 जून तक इंटरनेट बंद कर दिया गया। इससे दो दिन पहले यानी 8 जून को चलाए गए सर्च ऑपरेशन में 35 हथियार मिले थे। उसमें भी ज्यादातर ऑटोमेटिक हथियार थे। अब तक सेना नौ सौ सत्तावन हथियार बरामद कर चुकी है। वहीं मणिपुर के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर संपम रंजन सिंह ने बताया कि राज्य में शनिवार से कोई अप्रिय घटना नहीं हुई है। यह इस बात का सबूत है कि हमारे राज्य में शांति और सामान्य स्थिति लौट रही है। उन्होंने कहा कि राज्य में चल रहे तलाशी अभियान में लगभग तिरपन हथियार, उनचालीस बम और चौहत्तर गोला बारूद और मैगजीन बरामद की गई है। मणिपुर में उनचालीस दिन से जारी हिंसा में अब तक 100 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, 310 घायल हैं और सैंतीस हजार से ज्यादा लोग दो सौ बहत्तर राहत शिविरों में रहने को मजबूर हैं। इस बीच असम के सीएम हेमंत शर्मा शनिवार सुबह मणिपुर पहुंचे। वे राज्य के सीएम एन बीरेन सिंह से मिले। इस दौरान दोनों राज्यों के मुख्यमंत्रियों के बीच मणिपुर में जारी हिंसा पर भी बात हुई। शनिवार को राज्य के 11 अफसरों का तबादला कर दिया गया। इनमें आईएएस और आईपीएस अफसर शामिल हैं। इससे पहले गृह मंत्री अमित शाह इस महीने की शुरुआत में 4 दिन के दौरे पर यहां आए थे। इस दौरान राज्य के डीजीपी पी डोंगल को भी हटा दिया गया। उनकी जगह राजीव सिंह को कमान सौंपी गई। गृह मंत्रालय ने शनिवार को बताया कि केंद्र सरकार ने मणिपुर में शांति बहाल करने के लिए राज्यपाल की अध्यक्षता में कमेटी बनाई है। कमेटी के सदस्यों में मुख्यमंत्री, राज्य सरकार के कुछ मंत्री, सांसद, विधायक और विभिन्न राजनीतिक दलों के नेता शामिल हैं।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।